वैं में हलोस एभरीवरीवन वेल्कम बैक्क टो माई चैनल तो आज हम बनाएंगे यह रेइन्बो जिसको किरिंग भी यूज कर सकते हैं और एज कीयरिणbी यूज कर सकते हैं की दिंग भी यूज़ कर सकते हैं देखें कितना प्यारा लग रहा है देखने में तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं और हाँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बनाएंगे सबसे पहले हम लगाएंगे नॉट अब हम बनाएंगे बारा चेन एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नूँ, दस, ग्यारा, बारा बारा चेन बनाएंगे और जो हमारी फर्स्ट वाली चेन है जो हमारी फर्स्ट वाली चेन है, इसमें हम स्लिप स्टिच कर लेंगे मैंने आपको जितना साइज दिखाया, उसके लिए बारा चेन ही बनेंगे अगर आपको इस साइज से बड़ा साइज बनाना है, तो आप ज़्यादा चेन ले सकते हैं अगर आपको इतना ही बनाना है तो हम 12 चेन बना रहे हैं उसके लिए एक चेन बनाई आप चाहे तो इस रिंग के अंदर 24 सिंगल क्रोश्या कर सकते हैं नहीं तो आप इन चेन के अंदर भी कर सकते हैं अगर चेन में करेंगे तो हर चेन में दो-दो सिंगल क्रोश्या और अगर इसमें रिंग में करेंगे तो टोटल आपको 24 सिंगल क्रोश्या करने हैं हर चेन में दो-दो सिंगल क्रोश्या करने हैं अगर आप चेन में ना करना चाहें तो डिरेक्ट रिंग में कर सकते हैं तो टोटल 24 करने हैं आपको मैं चेन में करनी तो हर चेन में आपको दो-दो सिंगल क्रोश्या करने हैं आपको यह देखिए मैंने हर चेन में दो-दो सिंगल क्रोश्या करें हैं लास्ट में आके आपको जो फर्स्ट पहले वाला सिंगल क्रोश्या उसमें से हमें स्लिप स्टिच कर देना और कट कर देना है इसको कट किया अब हम नेक्स्ट कलर एड़ करेंगे नॉट लगाई अब किसी भी स्टिच में आप इंसर्ट कर सकते हैं एक चेन बनाई अब हमें क्या करना है पहले में सिंगल क्रोश्या दूसरे स्टिच में भी सिंगल क्रोश्या तीसरे में भी सिंगल क्रोश्या फिर फॉर्थ बन में दो सिंगल क्रोश्या अब फिर दुबारा से उसे नेक्स्ट में भी सिंगल क्रोश्या फिर उसे नेक्स्ट में भी सिंगल क्रोश्या मतलब तीन में एक सिंगल क्रोश्या आएगा और फॉर्थ बन में दो सिंगल क्रोश्या बनाएंगे से में ऐसे आपको यह राउंड कम्प्लीट कर लेना है यह देखिए मैंने राउंड कम्प्लीट कर लिया है अब लास्ट में हम इसको कि स्लिप स्टिच कर देंगे और कट किया अब हम निक्स्ट कलर एड करेंगे सेम वही प्रोसेस पहले नोट लगाएंगे आप कहीं से भी इंसर्ट कर सकते हैं एक चेन बनाएं और फिर इसी में एक सिंगल क्रोशिया फिर उसे निक्स्ट में भी सिंगल क्रोशिया फिर उसे निक्स्ट में भी सिंगल क्रोशिया फिर उसे निक्स्ट में भी सिंगल क्रोशिया फिर उसे निक्स्ट में दो सिंगल क्रोशिया अदर्ब कि चार बार आप एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिफ्ट बन में आप क्या करेंगे दो सिंगल क्रोशिया करेंगे यह देखिए अब हमें फिर चार बार एक एक बार हर स्टिच में सिंगल क्रोशिया करने हैं यह एक हैं वाझन और ने ढाब मशावच्व प्रों कंडुल क्रोशिया कर अर फिफ्ट बन में दो बर सिंगल क्रोशिया करेंगे देखिया ऐसे आपको पूरा राउन कंप्रीट कर लेना है इह देखिए मैंने सार्व में कर लिया हैं पूरा राउंड कर लिया है आप फर्स्ट बन में हम किस्लिप स्टिच करके आप एक चेन बना के भी दागा कट कर सकते हैं और आप ऐसे अब हम निक्स्ट कलर एड करेंगे अब हम निक्स्ट कलर एड करेंगे एक चेन बनाएं और इसी में हमने एक सिंगल क्रोशिया किया अब हम पांच बर सिंगल क्रोशिया करेंगे एक मतलब हर स्टिच में एक एक पांच स्टिचिज में दो तीन चार पांच अब छटे में हम दो बार करेंगे सिक्स्ट वन में टू सिंगल क्रोशिया देखिए यह हमने पांच में एक दो तीन चार पांच और शिक्स्ट में हमने दो करेंगे हैं अब ऐसे दुबारा से एक-एक सिंगल क्रोशिया स्टार्ट, एक, दो, तीन, चार, पांच, और शिक्स्त में दो सिंगल क्रोशिया, ऐसे आपको पूरा राउंड कम्प्रीट कर लिए, यह देखिए मैंने पूरा राउंड कम्प्रीट कर लिया, अब हम फर्स्ट बन में स्लिप स्टिच करेंगे, अब हम नेक्स्ट कलर एड करेंगे, अब हम झाल करेंगे, यह दो दो, बनार राउंड कर लिए लिए, यह दो, गज दो, यह दो, आपको पूरा राउंड करेंगे, एक चेन बनाएं और इसी में ही हमने सिंगल क्रोश्या किया फिन नेक्स्ट में भी सिंगल क्रोश्या दो थर्ड में भी फॉर्थ में भी फिफ्ट में भी और शिक्स्ट में भी और सेवन में हमने दो सिंगल क्रोश्या कियें तो आसी आपको अपना ये पूरा राउंड खतम कर लेना है छे बार हर स्टिच में सिंगल क्रोश्या और सेवन में दो सिंगल क्रोश्या कर लेने हैं आपक तो ऐसे यह पूरा राउंड करके मैं आपको दिखाती है यह मैंने पूरा राउंड कर दिया है लास्ट में आपको स्लिप स्टिच करना है कलर चेंज अब नेक्स्ट आगे हमारा रेड कलर उसमें हमें कोई भी इंक्रीज नहीं करना जितने स्टिच इस रहेंगे हमारे हर स्टिच में आपको एक-एक सिंगल क्रोशे करते वे जाना है नोट लगाई है नोट लगाई आप इन धागे को ऐसे साथ में भी रख सकते हैं मैंने पहले नहीं रखे लेकिन आप ऐसे रख सकते हैं कि आपको पीछे नोट ना लगानी पड़े और पीछे दिखेंगे भी नहीं फिल देखे भी मैं बताती हूं आपको कि एक सिंगल क्रोशिया लिया और इसी में एक सिंगल क्रोशिया अब देखिए जैसे यह और इंज दागा है इसको उनने साथ में रखा कि आप लेड को भी रख सकते हैं कि लेड और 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 इंज को लखा हमने साथ में और सिंगल क्रोशिया हर स्टिच में आपको सिंगल क्रोशिया करते वे जाना है यह देखिए और इंज वाला दागा बिल्कुल छुप गया है अगर आप इसको ऐसी रेड को भी साथ में लेंगे आपको दिखा देती है यह देखिए मैंने ऐसे साथ में लिया हुए हर स्टिच में सिंगल क्रोशिया करते वे जाएंगे और दागे को पकड़के रखेंगे पीछे बैक साइड से यह देखिए रेड वाला दागा भी छुप गया है ऐसे आपको पूरा कंप्लीट कर लेना हर स्टिच में एक-एक रेड कर लेना है एक-एक सिंगल क्रोशिया यह मैंने पूरा एक क्राउंड कंप्लीट कर लिया है अब हम स्लिप स्टिच करेंगे और इस धागे को थोड़ा बढ़ा रखना है आमने इन धागे को अंदरी रख लेंगे यह थोड़ा छोड़ा छोड़ा आमने को यह देखें अब हमें निडल से यह सिलाई करनी है बीच वाली यह हम हर चेन में से लेते वे जाएंगे एक एक चेन में से लेते वे जाएंगे कर दोड़ा आमने कर दंद दोड़ा आमने कर दोड़ा लेखें करा दोड़ा आमने अब हमें वाली यह दि огलोज़ा आमने कर दो बillar कि यह देखिए मैंने इतना चिल दिया अब इसमें हम कॉटन इंसर्ट करेंगे थोड़ी थोड़ी करके कि यह दो जोड़ी करेंगे कि यह दोड़ी करेंगे कि यह दोड़ी करेंगे झाल यह देखिए हमारा हाफ पाट कम्प्लीट हो गया है मतलब एक पाट कम्प्लीट हो गया है अब हमें यह बनाना है यह वाला पाट यह बनाने के लिए आपको ऐसे आपको एक, दो, तीन तीन-तीन का पेयर बना लेना है और इसको ऐसे फोल्ड किया देखिए इंसर्ट किया तीनों को गुमाया तीनों को एक साथ लिया निकाला और फिर सारे धागों को इस लूप में से निकाला ऐसे टाइट कर देना आपको एक बार और देख लिजी सबको एक साथ निकाला फिर लूप में से निकाला एक साथ और फिर टाइट कर देना है यह देखिए ऐसे फोर टाइमस इदर और फोर टाइमस इदर आपको कर देने है यह देखिए कुछ ऐसे हुआ अब आपको इसको कट कर देना है आपको यह जितना लंबा छोटा चाहिए आप उतना रख सकते है वह आपकी मर्जी है आपको जितना चाहिए उतना रख्के आप कट कर दिए हम कर दो करlerin कर दो कर दो दो concentrations के कर दो कर दो कर 나쁜 है कर दो है दो कि दिए है यह हमारा rainbow तियार हो गया अगर आपको उसको पर chain बनानी है तो मैं आपको बताती हूँ एक चीन, दो, तीन, चार, पांच आप ऐसे बेंड करके मतलब इसको ऐसे आपको कितना बड़ा लूप चाहिए आप देख सकते हैं पांच, छे, साथ यह देखिए, यह एक लूप बन जाता है याँ पर आठ और आप आप स्लिप स्टिच कर दीजिए और जो यह धागे हैं आप इनको अंदर डाल सकते हैं फज्टनेते हैं ड्मार सकते हैं भय Best is अ र लो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको यह रेंबो की उचेन कैसा लगा थेंक यू